नमस्कार, सो स्वागत है आपका। और ये वीडियो मैं बना अपने ऑफिस में रहा हूँ, लेकिन मैं उस कॉलेज में गया था तीन दिन पहले, लेकिन समहाउ बस कुछ ऐसा था कि वहाँ पर मैं वीडियो बना नहीं पाया, तो या शुड ऐसे कि मैं लेट हो गया। और वही इस वीडियो की खासियत या शुरुआत है। और कॉलेज जो मैं गया था वो था हरियाणा का सरकारी college Bhagat Phool Singh girls medical college. जैसे कि हम जानते हैं पूरे हिंदुस्तान में गिन के शायद तीन ही हैं जो कि ओनली गर्ल्स मेडिकल कॉलेजेस हैं। एक तो बहुत फेमस लेडी हार्डिंग दिल्ली में है, एक शायद तिरुपति में है, और तीसरा अपना यहाँ पर है भगत फूल सिंह हरियाणा। देखिए सरकारी कॉलेज है, सो डेफिनेटली कट ऑफ तो 620 625 जाती है 85% सीट्स के लिए। और चूँकि हरियाणा एक हाई कॉम्पिटिटिव स्टेट है, मैं बार बार कहता हूँ, लाइक दिल्ली, बिहार और राजस्थान, तो ऑल इंडिया कोटा कट ऑफ भी हाई जाती है। लेकिन as far as college is concern, some one thing which disappointed me a lot is the location. देखिए जनरली जो गवर्नमेंट कॉलेजेस खोले गए हैं वो अक्सर वो होते हैं जो पुराने सिविल हॉस्पिटल्स में, और सरकारों के पास लैंड की कमी तो थी नहीं, और सरकारी जो कहते हैं अपनी लैंड होती है, तो अगर दिल्ली के में दिल्ली में तो खैर देखिए कोई ऐसा वीराना है ही नहीं, पर पंजाब की भी हम बात करें तो तीनों जो सरकारी कॉलेज हैं, चारों, अब तो चौथा हो गया, पटियाला या अमृतसर, फरीदकोट और Mohali, they are like in a prime location should I say. या उदयपुर का हम गए थे, या जयपुर के आप देख लो, कहीं के भी देख लो, Bikaner, they are generally in the heart of city, क्योंकि वहीं पर मैक्सिमम लोग आते हैं। तो मैं ख़राब नहीं कहना चाह रहा, लेकिन शायद पूरे नॉर्थ इंडिया में मैं मेडिकल कॉलेज जम्मू भी गया था। अगर मैं जम्मू कश्मीर से स्टार्ट हो जाऊँ, हिमाचल में देखें तो शिमला वाला हो गया। अब देखिए बाकी जो पांच कॉलेज हैं वो शहर ही बहुत छोटे हैं, तो वहाँ लोग आएंगे कहाँ से। लेकिन शिमला के अलावा तो ना हिमाचल में हैं ही छोटे छोटे शहर। पंजाब के चारों हमने जिक्र किया, यूपी में कुछ भी हो, लेकिन एटलीस्ट उनकी सरकारी कॉलेज की लोकेशंस बहुत अच्छी होती हैं, तो एक स्टूडेंट को ये तो आराम होता है कि you are living in a big city. But that is not the case with Bhagat Phool Singh. ये एक्चुअली गांव है जिसे खानपुर कला बोलते हैं, और कहने को डिस्ट्रिक्ट सोनीपत है। और मैं बता दूं, मैं जिस रूट से गया था तो मैं पानीपत से रोहतक का हाईवे पकड़ा, और फिर एक सड़क अंदर मुड़ती है जो कि 9 किलोमीटर रास्ता था उस उस हाईवे को छोड़ के, तो हाईवे भी हाईवे ही है। तो उस इस कॉलेज से पानीपत शहर हो जाएगा तकरीबन 35 किलोमीटर, जिसे पहले 30 किलोमीटर वो मेन हाईवे है, और फिर अंदर 8 किलोमीटर जो प्योर गांव की सड़क है। तो मैं गया एक तरफ से, निकला दूसरी तरफ से, मुझे दिल्ली वापस आना था, और दूसरी तरफ तो और बहुत डेंजरस थी, या शायद जो मैंने रूट पकड़ा होगा, और मैं अंदर अंदर से कोई लंबी सी नहर थी उसके होते हुए आया। और कॉलेज के इमीडिएटली लेफ्ट राइट हर तरफ खेत ही खेत है। तो what I am trying to say कि it's a it's a college which is pure in the rural area setting, जो हम अक्सर प्राइवेट कॉलेज को देखते हैं, बट इस सरकारी कॉलेज की Location वहाँ पर है। अब सरकारी कॉलेज पेशेंट्स के लिए बसेस तो भेज नहीं सकता है, तो लिखा हुआ है, मैंने पूछा भी कॉलेज के बाहर कुछ 10-12 केमिस्ट की शॉप्स थी, that means इतना तो पेशेंट फ्लो होगा, लेकिन जो टिपिकल सरकारी कॉलेज में मिलता है वो शायद नहीं होगा।
और वैसे सरकारी कॉलेज है, मैं साढ़े चार पाँच बजे पहुंचा था, मैं आपको सच बताऊं बिल्कुल खाली था। ओपीडी का तो कहते हैं लॉक बंद है जी, बट एक जो कॉलेज के आसपास का माहौल होता है ना, जो एक देखिए कॉलेज प्लस सरकारी अस्पताल होते हैं, और आप समझ सकते हैं कि सरकारी अस्पतालों में किस तरह की भीड़ रहती है। और ये प्रॉपर अस्पताल था, पर वो लोकेशन ऐसी थी कि बिल्कुल गांव के बीच में है। अब गांव की आबादी कितनी होती है, और फिर वही बात है कि थोड़ा दूर रह रहा है कि सिविल अस्पताल तो सोनीपत में भी हैं, पानीपत में भी हैं, गोहाना में भी हम श्योर होगा, तो फिर वहाँ से उठ के कोई को यहाँ पर आएगा। और तो मुझे हर चीज़ में थोड़ी दिक्कत ही लगी। और रहने के लिए तो जैसे मैंने कहा बिल्कुल एक बड़ी दबी हुई लोकेशन है, और डेफिनेटली अंधेरा होने के बाद बाहर नहीं निकल सकते, खासकर बच्चियाँ, क्योंकि मैंने बोला जो भी दूसरा मेन चीज़ है वो बहुत दूर है, आना जाना रास्ता बहुत डेंजरस हो जाएगा। एंड सो डेफिनेटली मैं कहना चाह रहा हूँ कि वो गर्ल्स जो कि थोड़ा सा एक हैपनिंग लाइफ पसंद करना चाहती हैं, वो देखिए तभी हरियाणा में I am sure P G M S Rohtak और कल्पना चावला ही हमेशा ऊपर प्रेफर किए जाते हैं। But what I am trying to say कि अगर ई एस आई फरीदाबाद और हमें इसको कंपेयर करना है भगत फूल सिंह को, तो I will still put E S I Faridabad. और अब तो अटल बिहारी वाजपेयी जी का नाम से जो कॉलेज है फरीदाबाद में, क्योंकि इस कॉलेज की लोकेशन बहुत ही ज़्यादा दबी हुई है, बहुत ही बिल्कुल गांव की सेटिंग के अंदर है। एक बार आप कॉलेज के अंदर चले गए तो बाहर निकलना आसान नहीं है। डेफिनेटली कॉलेज के बाहर कुछ बसेस भी खड़ी थी, कुछ वही ऑटोज थे विक्रम, जो लोगों को गोहाना वगैरह शायद लेके जाते होंगे, और उसके बाद वहाँ से शायद रोडवेज़ की बसेस होंगी जो आपको सोनीपत या बाकी बड़े शहरों में ले जाएंगी। लेकिन डेफिनेटली मैंने बोला बहुत दबी लोकेशन है, चारों तरफ खेत थे, तो वही खेतों के बीच में कॉलेज और अस्पताल बनाया गया है। और उस कॉलेज से गोहाना सिटी बहुत दूर नहीं है। तो जैसा मैंने कहा, ठीक है, I don't want to be political, लेकिन ये एक और सबूत है कि बस जब 2011 में कॉलेज खोला गया था, जब हुड्डा जी की सरकार चल रही थी हरियाणा में, और लोग मजाक में कहते हैं ना कि सारी डेवलपमेंट झज्जर से सोनीपत के बीच में हो रही थी, तो ये कॉलेज भी उसी ही प्रोजेक्ट का पार्ट है। तो I think कि एक नया कॉलेज शायद सिरसा की साइड पे देना चाहिए था, वहाँ एक भी नहीं है, या प्योर जिसे कहते हैं भिवानी महेंद्रगढ़ के साइड पे। लेकिन एम्स भी झज्जर में आया, रोहतक में कॉलेज था ही, करनाल में तो खट्टर जी लेकर आए हैं, और ये भगत फूल सिंह भी उसी एरिया में लाया गया जो कि एक सोनीपत झज्जर वाली बेल्ट हम कहते हैं। तो ठीक है, बस सरकारी कॉलेज है, लेकिन उसके हिसाब से जो बाकी फैसिलिटीज़ हैं, I really have my doubt. और मुझे बहुत ही सुनसान सा जैसा कहा लगा मैंने ये कॉलेज शायद एकमात्र सरकारी कॉलेज होगा जहाँ पर पेशेंट फ्लो में, में भी दिक्कत होगी। अपने आप को पीजी कॉलेज कहते हैं, लेकिन ये भी बता दूं सारी पीजी की ब्रांचेस नॉन नॉन क्लिनिकल थी, सो एनाटॉमी फिजियोलॉजी उस तरह की ही पीजी है, तो कोई वहाँ पर मतलब क्लिनिकल पीजी नहीं चल रहा है। उससे भी आप आइडिया लगा सकते हैं कि किस तरह का माहौल, किस तरह की फैसिलिटीज़ आपको मिलेंगी। सो, देखिए भाई सरकारी कॉलेज है, लेकिन डेफिनेटली ऑल इंडिया कोटा के बच्चों को they should really think twice कि भाई, और गर्ल्स कॉलेज में हाँ सेफ्टी भरपूर रहेगी, क्योंकि बच्चा जाएगा ही कहाँ। तो अगर आप उस एंगल से देख रहे हैं internal safety, this is a term I always say, तो ठीक है, लेकिन बाकी एक ओवरऑल रहने खाने पीने के हिसाब से बहुत डिफ़िकल्ट लाइफ हो सकती है इस कॉलेज में। और जो कट ऑफ जाते हैं इस कॉलेज की, अगर आपके पास दूसरी ऑप्शंस हैं तो आप बाहर देख सकते हैं, क्योंकि मैं भी कहूँ जी जिसको 620 पर हरियाणा मिल रहा है उसको शायद आस पास के अगर बेटर कॉलेजेस मिलते हैं, जयपुर वाला एस एम एस वगैरह हो गया, तो एक रहने का भी एक आराम होता है और बाकी सब फैक्टर भी होते हैं। तो उन सब के मद्देनज़र आप सोच समझ के डिसीजन लीजिएगा to join Bhagat Phool Singh government medical college और not. Just to tell you कि इसी Location में एक आयुर्वेदिक कॉलेज चलता है जो कि बहुत पुराना है। सिमिलरली स्कूल भी चल रहा था, लेकिन बस मैंने वही कहा कि यही एकमात्र आबादी का एरिया आया था। जम्मू से आगे और पीछे की it was a completely rural setting. और मैंने कहा नीरज जो कस्बा भी है वो भी काफ़ी दूर है। ओके, आपका दिन शुभ हो, नमस्कार।